स्वागत है आपका National Dastak में, मैं हूं आपके साथ FARHEEN SAIFI। कर्नाटक में हिजाब को लेकर लगातार माहौल बिगड़ता ही जा रहा है। मुस्लिम छात्रों को हिजाब पहनकर स्कूल आने पर रोक लगा दी गई है, लेकिन अब कर्नाटक में हिजाब को लेकर चल रहे संग्राम के बीच हिंदू संगठन भी कूद पड़े हैं। बजरंग दल के स्टूडेंट्स ने मुस्लिम छात्राओं के विरोध में भगवा चोला और भगवा रंग का स्कार्फ पहनना शुरू कर दिया है। इसके साथ ही अब इस मुद्दे पर सियासी रंग भी चढ़ना शुरू हो गया है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने सरस्वती पूजा के दिन ट्विटर, ट्वीट करते हुए कहा कि छात्रों के हिजाब को उनकी शिक्षा में आड़े आने देकर हम भारत की बेटियों का भविष्य लूट रहे हैं। मां सरस्वती सभी को ज्ञान देती है, वह भेद नहीं करती। लेकिन वही प्रियंका गांधी खुद एक महिला होकर इस पर कुछ नहीं बोलती। वो उत्तर प्रदेश में चुनाव प्रचार करने में इतनी बिजी हैं कि वो अपना नारा लड़की हूं लड़ सकती हूं शायद भूल चुकी हैं। वो कर्नाटक में मुस्लिम महिलाओं पर हो रहे जुल्म पर एक शब्द नहीं बोलना चाहती। महबूबा मुफ्ती ने केंद्र सरकार पर आरोप लगाया कि लड़कियों को शिक्षित करने का उनका नारा खोखला है। अगर मुस्लिम लड़कियां हिजाब पहनती हैं तो उन्हें शिक्षा से वंचित किया जाता है। उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ एक और खोखला नारा है। मुस्लिम लड़कियों को सिर्फ उनके कपड़ों की वजह से शिक्षा के अधिकार से वंचित किया जा रहा है। ऐसा करना गांधी के भारत को गोडसे के भारत में बदलने की तरफ एक कदम है। वहीं उमर अब्दुल्ला ने अपने ट्विटर हैंडल पर कुछ तस्वीरें शेयर की, जिसमें मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ, भाजपा की वरिष्ठ नेता उमा भारती और भोपाल से loksabha सदस्य प्रज्ञा ठाकुर की तस्वीरें शामिल हैं। इसके साथ साथ उसमें हिजाब पहने हुए कुछ मुस्लिम छात्राओं की भी एक तस्वीर है। इसके साथ ही उन्होंने ट्वीट कर कहा कि किसी इंसान को क्या पहनना है, इसके चुनाव के लिए हर इंसान स्वतंत्र है। आप उसकी पसंद को पसंद या नापसंद कर सकते हैं, लेकिन ये हम सभी का अधिकार है। अगर जनप्रतिनिधि भगवा रंग पहन सकते हैं तो ये लड़कियां भी हिजाब पहन सकती हैं। मुसलमान दूसरे दर्जे का नागरिक नहीं है। इस मामले में स्थानीय विधायक और कॉलेज विकास समिति के अध्यक्ष रघुपति भट्ट ने कहा कि जो लड़कियां कॉलेज के बाहर बैठकर हिजाब के लिए प्रोटेस्ट कर रही हैं वो कॉलेज छोड़कर जा सकती हैं। उन्हें किसी ऐसे कॉलेज में दाखिला ले लेना चाहिए जहां यूनिफॉर्म के साथ हिजाब पहनने की इजाजत हो। हमारे नियम साफ हैं कि उन्हें हिजाब पहनकर क्लास में बैठने की परमिशन नहीं मिलेगी। इस मामले को लेकर छात्राओं की तरफ से कर्नाटक हाईकोर्ट में याचिका लगाई गई है। एक याचिका में कहा गया है कि हिजाब पहनना छात्राओं का मौलिक अधिकार है, जिसका अधिकार हमें संविधान देता है।
छात्राओं ने आर्टिकल 14 और 25 का हवाला भी दिया। आपको बता दें कि आर्टिकल 14 समानता के अधिकार की बात करता है और आर्टिकल 25 धर्म की स्वतंत्रता सुनिश्चित करता है। साथ ही मुस्लिम लड़कियों का ये भी आरोप है कि इंटर कॉलेज में जब हिंदू त्यौहार मनाए जाते हैं तो हिंदू लड़कियां बिंदी लगाकर आती हैं, लेकिन बिंदी लगाने से उन्हें रोका नहीं जाता है। तो फिर मुस्लिम लड़कियों को हिजाब पहनने से क्यों रोका जाता है? आपके इस मुद्दे पर क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए नेशनल दस्तक।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।